BCCI ने एनुअल कॉन्ट्रैक्ट्स का ऐलान कर दिया है। बड़ी खबर इसमें यह निकल कर आई है कि ishan kishan और shreyas iyer को BCCI ने अपने एनुअल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर दिया है, जिसकी बात लगातार हो रही थी। भाई कहा जा रहा था आप डोमेस्टिक खेलिए, रणजी ट्रॉफी खेलिए, ishan kishan नहीं खेल रहे थे, shreyas iyer कह रहे थे भाई पीठ में दर्द है मैं नहीं खेल सकता। अब उन्होंने कहा मैं खेल सकता हूं, लेकिन इतनी देर हो गई। BCCI ने अपने जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट होता है खिलाड़ियों का एक साल का, उससे ishan kishan को बाहर कर दिया है, shreyas iyer को बाहर कर दिया है। खबरें इस तरह के निकल कर आ रही थी, अगर आप BCCI की बात नहीं मानते हैं, जय शाह खुले मन से बात कह चुके थे कि भाई आपको डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना पड़ेगा, आप सिर्फ आईपीएल के सहारे नहीं बैठ सकते हैं। लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों को बाहर कर दिया गया है। ishan kishan सी ग्रेड में हुआ करते थे, लेकिन अब उस लिस्ट में नजर नहीं आ रहे हैं। shreyas iyer भी एक बड़ा नाम हुआ करते थे, लेकिन shreyas iyer को भी उस कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर दिया गया है। चार ग्रेड हैं BCCI की तरफ से, ए प्लस ग्रेड में सिर्फ चार ही खिलाड़ी हैं, उसमें रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, जसप्रीत बुमराह है और रविंद्र जडेजा है। इसके बाद ग्रेड ए है जिसमें छह खिलाड़ियों के नाम है, रविचंद्रन अश्विन है, मोहम्मद शमी है, मोहम्मद सिराज है, के एल राहुल है, शुभमन गिल है और हार्दिक पंड्या है। हार्दिक पंड्या को भी ए ग्रेड में रखा गया है, ए प्लस ग्रेड में हार्दिक पंड्या नहीं है। ए प्लस ग्रेड BCCI उन खिलाड़ियों को देता है जो तीनों ही फॉर्मेट खेलते हैं भारतीय टीम के लिए। सी ग्रेड में पंद्रह खिलाड़ियों को रखा गया है जिसमें रिंकू सिंह है, तिलक वर्मा है, ऋतुराज गायकवाड़ है, शार्दुल ठाकुर है, शिवम दुबे हैं, रवि बिश्नोई हैं, जितेश शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर, मुकेश कुमार, संजू सैमसन, अर्शदीप सिंह, के एस भरत, प्रसिद्ध कृष्णा, आवेश खान और रजत पाटीदार। BCCI ने खास मेंशन भी किया है, shreyas iyer और ishan kishan के बारे में लिखा गया है कि they were not considered for annual contracts in this round of recommendations. मतलब ये साफ संदेश दे दिया गया कि भाई आपको कहा गया था खेलने के लिए, आप खेले नहीं, अब आप टीम इंडिया के कॉन्ट्रैक्ट से बाहर हैं, अब आप सिर्फ आईपीएल ही खेलिए। shreyas iyer की बात करें तो उन्होंने अभी कहा है कि भाई वो खेलेंगे सेमीफाइनल मुकाबला, इसके पहले जो क्वार्टर फाइनल हुआ वो नहीं खेले। टीम इंडिया से ड्रॉप होने के बावजूद एनसीए भी नहीं गए, उनका कहना था कि कमर में दर्द है, उसके बावजूद एनसीए नहीं गए, कोई दर्द वहां पर उन्होंने अपना रिपोर्ट नहीं किया एनसीए में। अब वो खेलने के लिए रेडी हुए हैं, लेकिन अब तो कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान हो गया है। shreyas iyer भी अब BCCI के कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है, ishan kishan भी नहीं है, दोनों ही खिलाड़ियों के लिए बड़ा झटका है।